नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। So in a very very recent development DRDO के द्वारा अपनी एक बहुत ही एडवांस्ड missile अग्नि पी को टेस्ट किया गया। नाउ ये वाला जो टेस्ट है आप यहाँ पे देख सकते हैं, जी न्यूज की ये खबर है, Agni P new generation ballistic missile successfully test fired by DRDO। आपको बताना चाहूंगा, पहली बात तो ये वाली जो missile है ये एक न्यूक्लियर missile है जो कि DRDO के द्वारा टेस्ट करी गई है और इसमें कई सारे और अन्य फीचर्स हैं जिसकी वजह से ये कोई नॉर्मल missile लॉन्च नहीं है। This is a very very extraordinary missile launch जो कि DRDO के द्वारा कंडक्ट करवाया गया है। आप यहां पे देख सकते हैं new generation ballistic missile Agni P successfully test fired by DRDO from doctor APJ Abdul Kalam island. Now before we move forward and discuss about कि इसके मेन फीचर्स क्या हैं, आपको बता दूं कि missile लॉन्चेस को लेके UPSC काफी सीरियस है। आज से कुछ साल पहले की बात है, UPSC ही अपने पेपर में 2014 में यह सवाल पूछ चुकी है with reference to Agni 4 missile. So it's very very clear कि हम लोग missile लॉन्चेस को लाइटली नहीं ले सकते हैं। आप लोग को सारे के सारे लॉन्चेस को बहुत ध्यान से फॉलो करना होगा। जानेंगे एग्जैक्टली कि अग्नि पी missile में क्या खास बातें हैं, क्यों ये बाकी मिसाइलों से अलग है और किस तरीके से ये हमारी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को और बेहतर बनाती है, इन सब चीजों के बारे में बातचीत करी जाएगी। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल राइट, सो सबसे पहले तो देख लीजिए, DRDO on Saturday successfully tested an advanced nuclear variant of the Agni class of missiles from the Doctor APJ Abdul Kalam Island test facility of the Odisha coast. ये वाला आप देख सकते हैं लोकेशन जो है ये ओडिशा कोस्ट के जस्ट बाजू में आपका doctor APJ Abdul Kalam island located है, जहां पर से इंडिया के मैक्सिमम missile लॉन्चेस को कंडक्ट करवाया जाता है। नाउ यहां पर आप देख सकते हैं कि DRDO के ही एक ऑफिशियल ने इस स्टेटमेंट को दिया है, the missile followed a text book trajectory meeting all the mission objectives with the high level of accuracy. कहने का मतलब यह है कि हमारा जो टेस्ट था ये कंप्लीटली यहां पे सक्सेसफुल हुआ था। अगर बात करें अग्नि पी missile की जो रेंज कितनी है, ये एक नई जनरेशन की न्यूक्लियर केपेबल ballistic missile है और इसको अग्नि पी इसलिए कहा जाता है because ये अग्नि missiles का ही एक एडवांस्ड वर्जन है and P here basically stands for prime. इसकी जो मैक्सिमम रेंज है it comes at around 2000 kilometres और ये माना जाता है कि आगे जाकर ये इंडिया की डेटरेंस कैपेबिलिटीज को और भी ज्यादा बढ़ाने में कामयाब होने वाली है। आपको बता दूं ये अग्नि पी का दूसरा सफल परीक्षण है जो कि DRDO के द्वारा करवाया गया है। पहला परीक्षण जो इसका सफलतापूर्वक करवाया गया था वो इसी साल की बात है, जून महीने में करवाया गया था। आप यहां पे देख सकते हैं जून 28, 2021 में इसका पहला सफल परीक्षण करवाया गया था और उसमें भी इसको अग्नि पी इसलिए कहा जा रहा था because उसमें हमने एक अलग फीचर को टेस्ट फायर किया था। वो अलग फीचर क्या था?
उस पर्टिकुलर missile में we had this feature of multiple independently targetable re entry, यानी कि आप उसमें अलग-अलग वॉरहेड्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। वो बार-बार जो है री एंट्री करते हुए अलग-अलग वॉरहेड्स को फायर करते हुए मल्टीपल टारगेट्स को न्यूट्रलाइज करने में सफल साबित हो सकती है। ये उस पर्टिकुलर missile का खास फीचर था। और जो अब हमने टेस्ट किया है ये वाला अग्नि पी, इसमें क्या खास बात है कि इसमें आपका जो सॉलिड प्रोपेलेंट missile है ये बेसिकली कैनिस्टराइज्ड फॉर्म के अंदर स्टोर किया जा रहा है। इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है वो आपको बताने वाला हूं, लेकिन साथ ही में इस missile में कुछ और फीचर्स भी थे। इसमें हमने डुअल नेविगेशन और गाइडेंस सिस्टम का इस्तेमाल भी किया था और इसको इसीलिए new generation advanced variant of Agni class of missiles कहा जा रहा है, because इसके अंदर जो पैरामीटर्स है वो बेहतर किए गए हैं, इसकी मैनूवरिंग और एक्यूरेसी को भी यहाँ पे काफी ज्यादा इंप्रूव करवाया गया है। Coming to the main topic कि असल में कैनिस्टराइजेशन क्या होता है। कैनिस्टराइजेशन बेसिकली आपका जो टाइम रिक्वायर्ड होता है missiles का उसको यहाँ पे रिड्यूस करवाता है। यहां पर कैनिस्टराइजेशन का सबसे बड़ा फायदा केवल टाइम ही नहीं है, बल्कि आपको स्टोरेज में और हैंडलिंग में भी काफी ज्यादा ईज देखने को मिलती है, जो कि आपको नॉर्मल missiles में देखने को नहीं मिलती। यानी कि मान लीजिए कि दुश्मन ने आपके ऊपर अटैक कर दिया है, आपको बदले में जवाबी हमला करना है, तो उस केस में अगर कैनिस्टर बेस्ड missile होगी तो उसको एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाना आपका काफी टाइम सेव होगा। नॉट जस्ट दैट, अगर आपका कैनिस्टर बेस्ड missile होगा तो उसको लॉन्च करने में भी आपको ज्यादा समय नहीं लगेगा। ऐसा क्यों? बिकॉज कैनिस्टर बेस्ड missile एक तरीके से आपका कंटेनर फॉर ट्रांसपोर्टेशन की तरह काम करता है फॉर द missile. और कैनिस्टर बेस्ड missile में आपके पास दो तरह के लॉन्चेस अवेलेबल होते हैं, एक होता है हॉट लॉन्च, दूसरा होता है कोल्ड लॉन्च। हॉट लॉन्च में क्या होता है कि आपका जो missile है वो सेल के अंदर ही इग्नाइट करता है, लेकिन कोल्ड लॉन्च में आपका missile एक बार एक्सपेल हो जाता है, उसके बाद जाके missile इग्नाइट करता है। और अग्नि पी missile को इस तरीके से तैयार करवाया गया है कि वो कोल्ड लॉन्च कर सकते हैं, यानी कि आपको पहले missile को गर्म करने की या फिर वहां पर पहले हीट जनरेट करने की आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्टली उसको लॉन्च करिए, उसके बाद ऑटोमेटिकली missile जो है वो इग्नाइट करना शुरू कर देगी और अपने टारगेट को जाके हिट कर सकती है। तो ये वाला बेनिफिट जो कैनिस्टराइजेशन का हमें देखने को मिला है, ये आगे जाके कहीं ना कहीं हमारे जो बड़े-बड़े अग्नि 5 के टेस्ट हैं, अग्नि 6 के टेस्ट हैं, वहां पर काफी हेल्पफुल साबित होने वाला है। तो ये सारे के सारे टेस्टिंग क्यों हो रही है? बिकॉज इवेंचुअली इंडिया अग्नि 5 को लेकर काफी ज्यादा सीरियस है। आपको बता दूं अग्नि 5 जिसकी स्ट्राइक रेंज लगभग 5000 किलोमीटर की है, इसको हमने ऑलरेडी 5 बार जो है लॉन्च कर लिया है and we have launched all the missiles in a canisterized form. And because हमने यहां पे अग्नि पी missile को एक बार फिर से टेस्ट किया है, तो आगे जाकर के हम अग्नि 5 missiles को ही ज्यादा बेहतर बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। आप देख सकते हैं Agni class of missiles India का मेन स्टे है जब बात आती है इंडिया की न्यूक्लियर लॉन्च कैपेबिलिटी की। It also includes the Prithvi short range ballistic missile. तो ये सारी की सारी जो missiles हैं ये अग्नि क्लास ऑफ missiles के अंदर ही जो है वो आ पड़ती हैं। इसमें जो बाकी वेरिएंट्स है वो भी आप देख सकते हैं। अग्नि वन की रेंज लगभग 700 किलोमीटर की है, अग्नि दो की 2000 की है, अग्नि तीन की 3000, अग्नि फोर की 4000, अग्नि फाइव की 5000 किलोमीटर की रेंज आपको देखने को मिल जाती है। बेसिकली क्या है, as I told you once again कि इंडिया ये मल्टीपल लॉन्चेस इसलिए करता है सो दैट हमें कल को जब अग्नि फाइव के परीक्षण करने हैं तो हमें वहां पर किसी प्रकार की कोई सेल्फ डाउट सामने ना आए, हम लोग उसको बेझिझक होकर और बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ इन टेस्ट को कंडक्ट करवा सकें। इनफैक्ट बताना चाहूंगा कि इंडिया आज की घड़ी में आठवां वो देश है जिसके पास आईसीबीएम्स अवेलेबल हैं after the USA, UK, Russia, China, France, Israel and North Korea. So yes, the test is a very very successful test and the and the test is also a stepping stone कि हम लोग आगे जाके आईसीबीएम में वर्ल्ड लीडर भी बन सकें। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग अपनी UPSC की तैयारी को Unacademy से करना चाहते हैं तो ये वाले प्राइस में आपको ये वाला पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। इसमें भी आपको डिस्काउंट्स मिलेंगे अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। इसमें आपको ANIUPSC कोड इस्तेमाल करने में ये सारे के सारे फायदे भी मिलने वाले हैं। मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन एंड बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये लेटेस्ट प्राइसेस हैं जो कि आपको अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, तो जल्दी कीजिए और इस सब्सक्रिप्शन को परचेज कर लीजिए। साथ ही में ये लेटेस्ट बैचेस हैं जो कि आपके लिए अवेलेबल करवाए जाएंगे। ट्वेंटी दिसंबर को शुरू होने वाले हैं। बाईस और तेईस के विद्यार्थियों के लिए अलग रूप से बैचेस को शुरू करवाया जाएगा। इसके साथ में इस रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है कॉम्बैट में, जिसमें you have to use the referral code ANIUPSC so that आपको स्कॉलरशिप मिल सके। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.